बच्चा स्टडी में अच्छा हो या बुरा हो, कैसे भी हो, लेकिन उसके लिए उसे कुछ ना कुछ गिफ्ट मिलना चाहिए। देखिए इस स्टोरी से, उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे देखिए एक क्रिसमस की पहली की शाम है, सात बज चुके हैं और एक लड़का अर्नेस्ट नाम का रेडियो रिपेयर कर रहा है और वो बहुत कोशिश कर रहा है। तभी उसके पापा वहाँ पे आ जाते हैं और वो रेडियो से निकलने वाली भद्दी आवाज़ को सुन के वो बोलते हैं कि प्लीज़ इसे बंद कर दो, नहीं तो इसे ये करना छोड़ दो, क्योंकि एक भी लेटर वो जो बोल रही है वो समझ में नहीं आ रहा है। तो अर्नेस्ट बोलता है कि पापा ऐसे नहीं है, मैं कुछ करूँगा तभी तो ये हो जाएगी ना अच्छी, नहीं तो नहीं होगी ये रेडियो अच्छी। पापा बोलते हैं देखो बेटा पब्लिक सर्विस है, ये कभी भी अच्छी नहीं होगी, ये ऐसे ही रहते हैं। देखो अभी टेलीफोन का ही ले लो, वो भी तो डेट हो चुका है, वो भी आवाज़ अच्छे से नहीं कर रहा है। ये सरकारी ये कोई भी चीज़ अच्छे से नहीं करते। तो अनेस बोलता है कि ये वेदर के कारण। तो पापा बोलते हैं वेदर का क्या लेना देना है, ऐसे कुछ भी नहीं है, तुम उनकी साइड मत लो। अनेस बोलता है पापा बाहर बारिश हो रही है, स्नो गिर रहा है उसके कारण। पापा बोलते हैं तुम कुछ भी बोलो ऐसे नहीं हो सकता है, ये केयरनेस है, लेजीनेस है और कुछ भी नहीं है, बस मुझे पता है ये गवर्नमेंट सर्विसेज कैसे होते हैं और ये ऑफिसेस में तुम्हें क्या लगता है, मैं भी, भी ऑफिस में जाता हूँ, मुझे पता है अगर तुमने अभी तक तुम्हारा होमवर्क नहीं किया होता और नहीं ये किया है तुमने तुम्हारा होमवर्क किया है क्या बताओ। तो अनेस बोलता है पापा ऑलरेडी हो चुका है, आपको पता है। पापा बड़े हैरानी से बोलते हैं हाँ कैसे? तो वो बोलता है कि पापा क्रिसमस को तीन ही दिन बाकी है। तो क्या हो गया पापा पूछते हैं, इसका मतलब क्या, मैं भी तो ऑफिस जा रहा हूँ, मैं भी तो काम कर रहा हूँ। अर्नेस्ट बोलता है पापा बिजनेस अलग है और ये अलग है। पापा बोलते हैं नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं होता, मेरा काम पढ़ाना, प, तुम्हारा काम पढ़ाना है और मेरा कमाना है। देखो जो तुम जो सोचते हो कि स्कूल छोड़ने के बाद की ज़िंदगी बहुत अच्छी होती है, वैसे नहीं होता है। अर्नेस्ट बोलता है ऐसे नहीं तो कैसे है पापा? तो पापा बोलते हैं नॉनसेंस है तू, हम लोग जब स्कूल में पढ़ा करते थे हमारी ज़िंदगी बड़ी ही हैप्पी हुआ करती थी। तो अर्नेस्ट बोलता है नहीं अंकल टॉम ने मुझे बताया है कि बहुत बुरी थी उनकी ज़िंदगी, वो कभी याद नहीं करना चाहते। पापा बोलते हैं ऐसे कैसे कब याद नहीं करना चाहते, मतलब क्या? अर्नेस्ट बोलता है अंकल ने बताया था कि वो बहुत बुरी तरीके से मार खाते थे। तो पापा बोलते हैं हाँ बिल्कुल वो उसी लायक था, अगर अपने लेसन्स उसने अच्छे से करके लिए होते, अगर उसने अच्छे से बिहेव किया होता तो कभी उसे पनिशमेंट नहीं मिलती थी। और सबको पता है ये वाली चीज़, तुम्हें भी और मुझे भी और उसको भी। आ, तो देखो ये ऐसे कुछ नहीं है। तो जो स्कूल का रिपोर्ट, हाँ अभी याद आया तुम्हारा रिपोर्ट कार्ड कहाँ है? तो पापा ने बोलने के बाद वो बोलता है यहाँ है, मेरे पास ही है, रुको मैं देता हूँ तुमको, मैंने देने वाला ही था खाना खाने के बाद, लेकिन अब तो आप पूछ ही रहे तो देता था। पापा बोलते दिखाओ अभी के अभी दिखाओ, मुझे देखना चाहता हूँ तुमने क्या दिए जलाए हैं। और तभी बेटा जो है वो थोड़ा सा मुँह टेढ़ा बना के अपने पापा को वो वाला जो प्रोग्रेस कार्ड उसने लाया था, वो वाला दिखाना चाहता है। तभी लड़का जो है, वो बोलता है कि पापा ऐसे कुछ नहीं है, मैं क्रिकेट टीम में सेकंड हूँ और स्विमिंग में भी मेरे क्लास में चैम्पियन हूँ। बहुत सारी चीज़ें मैंने स्कूल को उसी से दी है। तो क्या हो गया, पापा बोलते हैं, ऐसे कुछ नहीं होता है। गेम के बारे में सोचना छोड़ दो, पहले मुझे, मैं तुम्हारे गेम खेलने के लिए स्कूल में इतनी बड़ी फ़ीस नहीं दे रहा हूँ। मुझे वो बताओ कि जो जिसके लिए मैं तुमको स्कूल में भेजता हूँ, रिपोर्ट कार्ड जिसमें सब्जेक्ट होते हैं वो, और मैं तुम्हें कभी हारना नहीं देखना चाहता। तो अर्नेस्ट बोलता है कि ओ नो डैड, तो देख ही लो अब आप। तो पापा उसे देख, उसको देखते हैं और बोलते हैं ये तो क्लीन बिल्कुल नहीं है, तो चलो देखते हैं। वो बाद में वो देखना शुरू कर देते हैं स्क्रिप्चर जो है वो शिल्पकला, ये क्या है, सी आर क्या होता है, सी आर लिखा है यहाँ पे। तो वो बोलता है कि मिस्टर रीड जो है ये ऐसे ही करते हैं, ये ये शिल्पकला और मैथ्स पढ़ाते हैं। अच्छा ठीक है, कॉम्बिनेशन ज़रा थोड़ा अलग ही है लेकिन ठीक है, मुझे नहीं पता है। बाद में वो बोलते हैं कि अर्थमेटिक अर्थमेटिक और ये क्या है, प्रेयर बुक है। अच्छा इंग्लिश कंपोजिशन जो है ये भी थोड़ा ठीक है, ओरिजिनलिटी है। अब और वाले सब्जेक्ट देखते हैं, ग्रामर, ग्रामर गुड है, केयरफुल वर्क है, रीडिंग गुड है, राइटिंग भी वेरी फेयर है और स्पेलिंग जो है ये इम्प्रूव कर रहा है, वेरी गुड, ये भी अच्छी बात है, गंदा कहीं पे लिखा नहीं है। ओ thank you heaven for that one. तो इसका मतलब तुम अच्छे से लिख लेते हो, पापा का कहना है, और वो भी विदाउट मिस्टेक किए लिख ले लिख रहे हो। हिस्ट्री के बारे में, हिस्ट्री प्रॉमिसिंग है और ज्योग्राफी जो है वो गुड है, और सिविक्स what are they, मतलब सिविक्स में तुम अच्छे नहीं हो बच्चा। तो अर्नेस्ट बोलता है देखो वो न्यू सब्जेक्ट है और मेरा दिमाग उसमें बिल्कुल नहीं चलता है पापा। तो पापा बोलते हैं ऐसे थोड़े ना होता है, तुम्हें पता है सिविक्स? तो हाँ, अर्नेस्ट बोलता है हाँ पता है, वो पॉलिटिक्स के बारे में है, न्यूज़ के बारे में है। तो ओल्ड मैन जो बुढ़ा है वो करंट अफेयर उसे बोलता रहता है। पापा बोलते हैं अरे वैसे नहीं रे, न्यूज़पेपर में तो सारी चीज़ें आती रहती है, आ, मुझे पता है ना, जो बहुत सारी चीज़ें उसी से पता चलती है। और उल, उल्टा हमें चलो ठीक है जान दो, उसमें भी इंटरेस्ट ले रहा है। ये क्या है, लैटिन, लैटिन, लैटिन भी तो अच्छे से दिख रही है। वो सारी रिपोर्ट कार्ड में सारे सब्जेक्ट और उसके जो ग्रेड है, ग्रेड तो नहीं लिखे हैं लेकिन रिमार्क देके है, कमेंट्स देके है, फेयर है। फिर बाद में दोनों के बीच में एक बातचीत होती है और उससे ये पता चलता है कि बेटा जो है ये पढ़ाई में अपने आप को नालायक समझता है, पर रिपोर्ट कार्ड पे वो बहुत अच्छे से दिखाई दे, दे दिया है। और बेटा जो है अभी फिफ्थ स्टैंडर्ड में ही है, तो बेटा अभी अपने आप को बहुत छोटा समझता है। पापा समझते हैं कि फिफ्थ स्टैंडर्ड भी बहुत बड़ी स्टैंडर्ड है, ये छोटी नहीं है। और मैथ्स के बारे में क्या है, तो पापा को मैथ्स के बारे में पूछना है। तो पापा जब मैथ्स के बारे में देखते हैं तो वो सेटिस्फैक्ट्री मतलब समाधान कारक है। तो ठीक है ना बेटा, बहुत अच्छी बात है। देखो मैं कोई पागल नहीं हूँ, ऐसे पापा गणेश बोलता है, देखो पापा ऐसे कुछ नहीं है, वहाँ पे मिस्टेकली भी लिखा, कमेंट लिखी जा सकती है, ऐसे कुछ नहीं है। तो पापा बोलते हैं ऐसे कैसे कोई टीचर ऐसे कमेंट फुलिशली अन लिखते समय मिस्टेक करेंगे, ऐसे कुछ नहीं होता बेटा, तुम सच में अच्छे होगे तभी तो। देखो अलजेब्रा और ज्योमेट्री भी तुम्हारी अच्छी, मतलब बुरी नहीं है, अच्छी है। तो ये सारी चीज़ें ना बिगिनिंग में होती रहती है, तुम्हें लगता है कि तुम नहीं कर सकते। तो अर्नेस्ट जो है ना, पापा पापा अर्नेस्ट बोलता है कि आर्ट और वर्क वर्क वुड वर्क जो है उसके बारे में देखो। तो पापा बोलते हैं देखो वो अब उसके बारे में जाने दो क्योंकि वो कमर्शियल वाला एरिया आता है, उसका ये कुछ नहीं है, लेकिन उसमें भी फेयर, उसमें भी इतना अच्छे से किरकिरी है और कोई भी तो स्क्रू ड्राइवर चला सकता है, कोई भी वुड को कट कर सकता है, उसमें क्या है। तो अर्नेस्ट बोलता है मैं उसमें बेस्ट हूँ पापा, वुड वर्क में मेरी जो टी, टीम है, मेरा जो टर्म है, ये बार मैंने बहुत अच्छे से काम किए हैं। तो पापा बोलते हैं इसीलिए यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट है, देखो बियॉन्ड द मार्क्स लिखा है, बियॉन्ड मार्क नहीं लिखा है, फोर्टी परसेंट इन आर्ट लिखा है और thirty nine in wood work दिया है। तो वही तो पापा, तो पापा बोलते हैं बिल्कुल बिल्कुल चिंता मत करो, कमर्शियल सब्जेक्ट है, धीरे धीरे आ जाएंगे। ये रिपोर्ट कार्ड से ऐसे पता चल रहा है कि तुम जो है तुम्हारी ड्यूटी बिल्कुल अच्छे से निभा रहे हो, पढ़ाई बिल्कुल अच्छे से कर रहे हो तभी जाके। और वो अपने थोड़ा सा उसको प्राइस के तौर पे थोड़ा सा पैसा देते हैं और ऐसे ही होना चाहिए। तो ये वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। ऐसे देखते रहिए हमारे वीडियो को।